मस्नूई रोश्णियों में खेलते हुए बैटर्स से आतिश बाजी की तवक्को की जा सकती है ये पिछ हरी भरी लगती है और घास की माजूदगी ओपनिंग बॉलर्स के लिए जननत अगर टॉस करने वाला कप्तान मैं होता तो कुछ कप्तान हेड्स के लिए गए नतीजा निकला है हर्ड्स ये बॉलिंग के लिए अच्छी विगेट है ओपनिंग जोड़ी मैदान के वस्त में पहुंच रही है दोनों टीमों में कई गैर मामूली खिलाड़ी शामिल है इसलिए हमें कांटेदार मुगाबले की उम्मीद है नए बल्लेबास को इनिंग्स मुस्तहकम करने पर ज्यादा ध्यान देना होगा अब स्पिन का वक्त चलाए एक आफ़ी स्पिनर को आप बॉलिंग के महाद पर लाया जा रहा है वाह बॉलर ने बैटर को दाओ देने के लिए दूसरा गर दिया अच्छा रोपलिया फिल्डर ने और गेम बड़ी तेजी से वापस पहुँचा दी विक्टों के दरम्यान फराब रनिंग का मुझाहरा ये पहली विगट गिर गई इस सिनिक्स में हवाई तवाई शॉर्ट बल्ले बाज ने अपनी विकेट तोफे में दे दी इस बैटर पर भारी जिम्हेदारी है जो स्टांस ले रहे हैं इस वक्त इस दूसरा के क्या कहने बैटर बिल्कुल भी तवक्तों नहीं कर रहे थे बेज चमक उठी ये उननिस बीस हो सकता यहाँ बैटिंग साइड ने टॉप ओडर में अब अपने तीस मारखां को मैदान में उतारा है ये लापरवाही थी बॉलर की वाइड हो गई वह ये हैरान कुन दूसरा था बॉलर का फिल्डर्स ने कई बार गेम को ऐसा जबरदस रोका है कि रंस का बहुई रुग गया है रन आउट इन्हें अपने ताल मेल पर मज़ीद काम करना होगा इस नए बल्ले बास को इनिंग से आखिर तक क्रीज पर रहना चाहिए वह बॉलर ने बैटर को दाओ देने के लिए दूसरा गर दिया शांदार रनिंग का मुझाहरा इस जोट की जानिम से इस तेज रंस से अपने स्कोर की इप्तदा की और धमा का खेस शॉट जबरदस चखका दिखाई दे रहा है और शांदार चखका जिस कि रफ़तार और उठान रॉकेट के जैसे थी वाह ये हैरान कुन दूसरा था बॉलर का ये नपी तुली गेंट थी जिस पर कोई रन नहीं लग स्पिनर आये हैं गेंट करने के लिए ये हैरान कुन आफिस पिन लेग और वेड के बरने बेल जुडा दी जोरदार अपील ये उननिस बीस होगा अब हत्मी फैसला तीसरे अंपायर ने करना है स्टंप करने की तेज कोशिश मगर तेज सर नहीं बेटर महफूज है चाला की सिकी गई गेंग जिसने बेटर को कोई जगा नहीं दी डाट बॉल ये टॉप स्पिन थी सीधी ये पूरा इतमाद अपील है स्टंपिंग की उननिस बीस मौमला है बेटर के लिए तीसरे अंपायर इसके जैजा ले रहे हैं कुछ भी हो सकता है गएर यकीनी है और शांदार अंदाज में स्टंप किया कीपर ने मगर बले बाज वापस आगए बरवग एक मर्दा फिर बड़ी उम्दा लाइन और लेंड इस पर कोई रन नहीं मिला ये उल्टा घुमाओ फुब्स फलक जपकते ही बेज गिरा दी ये हिला दिन वाली अपील कीपर ने अब हत्मी फैसला तीसरे अंपायर ने करना है स्टंप करने की तेज कोशिश मगर तेज सर नहीं बैटर महफूज हैं और शांदार डाट बॉल बले बाज इस से तंग आने लगे हैं ये गुगली थी और वेट की पर ने बेल जड़ा दी जोरदार अपील ये उन्निस बीस होगा आउट या नौट आउट टीवी अमपायर को कह दिया गया है कि वो फैसला करें स्टंप करने की तेज कोशिश मगर तेज सर नहीं बैटर महफूज हैं एक मरदा फिर समयधारी से की गए कि इंद बैटर के लिए कोई रन नहीं कलाई को तेजी से फेरा ये पुरे इतमाद अपील है स्टंपिंग की उन्निस बीस मौमला आई बैटर के लिए उन्नोंने दूसरी मंजिल पर तीसरे अमपायर की मदल दी है लगता है बैटर महफूज हैं स्टंपिंग नहीं हुई इस बार ये बहरूब भरी गुगली थी इससे समझना मुश्किल है पाश पाश कर दिया इस गेम ने हवा में धिकली लगा दी ये च्छेरंस बन जाएंगे एक और छग्गे के साथ ओवर मुकमल हुआ इस गेम के साथ ही ओवर का हुआ इकताम मुझे यकीन है कि बालर पाविलियन में वापसी तक सरासर मुस्कराते जाएंगे अगर बैटिंग टीम के लिए सब अच्छा रहा तो ये बड़ा तेज रफ़तार ताकूग होना चाहिए देखे बैटिर्स जानते हैं कि एक अच्छा आगास की यहां क्या एहमियत हो सकती है अब स्पिन का वक्त तो चलाए एक आफ़ी स्पिनर को आप बॉलिंग के महाद पर लाया जा रहा है और जोरदार बैटर ने पहली गेंद पर बाउंटी लगा कर अपनी आमद का एलान किया है का जियाना लगाया इसको कोई नहीं रोक सकता धजियां उडाती चली गए इस सब्ज़जार की चार रंस ये दूसरा मुसलसल चौका क्या बैटर इसे तीन गुना कर सकते है इस स्पेल में बॉलर अपनी लाइन और लेंट पे काबू पाने में नाकाम रहे हैं बल्ले बाज हवा के सिवा किसी शेय को छू नहीं पाए अच्छी गेंद कुछ नहीं गया बॉलर के हाथ से बाहर आया अपनी क्रीज से और जोर से पहुंचा दिया इसे स्टैंड्स में और स्मेश कर दिया इस बांडरी ने बैटरिंग टीम को काम्यावी से हम किनार कर दिया आखिर में एक आसान काम्यावी मिली टीम बड़ा जेशन मना रही है जिसकी वो मकमल हगदार है